दुनिया की सबसे बड़ी डेमोफ्रेजी जिसने आजादी से लेकर अब तक पिछले 75 सालों में कई पिर्थान मंत्रियों का साशन देखा है प्रेश मुकापणी लेकर आरा एक ऐसी सीरीज जिसमें कहानी होगी भारत के अब तक के सभी प्रधान मंत्री प्रधान मंत्री सफर आजादी से अमरत काल का ध सरेवां थार गचात बाक बत्ता का पिर्धान मंत्री से लेकर आरा खाना मंतिंपले सैंड़ी आरा एक और के लेकर वाग्रत का वी भी से नहीं एक पिलिजसे देखा थाच네 जो आप साब लोग मेरी अडियो आप लोग मेरी आदियो क्लीर है कि ने प्लीजा बता दीजे comment section में लिखकर जल्दी-जल्दी से अब क्योंकि ये session आपके लिए बेहद important है इस session के अंदर हम क्या-क्या चीज़े करने वाले हैं I hope आपको दिख रहा है पता है last 15 years के one word substitution कल जिसका हमने किया था part number 1 उसी का part number 2 हम करने वाले हैं आज के इस session के अंदर तो जितने भी लोग यहाँ पर आगया है जल्दी से जाईए जल्दी से जाईए session को like करके आईए अपने friends के साथ session को फटा-फट से share कर दीजे SSE MTS, SSE CGL, SSE CHSL सब की dates आचुकी है dates क्या? MTS का form आचुका है बाकी की dates आचुकी है तो अब किस बात का वेट कर रहे हो preparation करने के लिए यही वो समय है जब आपको पिछले इस साल के मतलब previous year questions को तयार करके अपनी preparation को 100% करना है Now is the time This is the time for the preparation ठीक है ना? तो जल्दी से जितने भी लोग यहाँ पर आगये है और जितने लोग यहाँ पर new है जिन्होंने नहीं जॉइन किया है वो जाके टेलेग्राम ग्रूप को फटाफट से जॉइन कर दीजे ठीक है ना? ग्रूप आपके सामने है चलो भाई ग्रूप जॉइन कर दीजे आप लोग फटाफट से अब क्योंकि एक्जाम फीवर आउन है है ना? ओके चलिए शिरुवात करें जितने लोग आ गए है बाकी लोगों के साथ इस सेशन को जरूर से शेयर कर दीजे जिससे कि ये सेशन माक्सिमम लोग तक पहुँच जाए क्या करोगे भाई हमारी एच का? अब आपको कुछ पढ़ा रहे हैं तो अपने से बड़ा ही इस से बड़ा ही कंसिडर करिये ठीक है ना? चलिए अब मैं करने जा रही हूँ पहला सवाल आपके सामने आप जो one word है ना उसका type थोड़ा सा different है तो बिलकुल दिमाग को खोल दीजे यहाँ पर क्योंकि ये questions वो हैं ये words वो हैं जो पिछले साल आय हुए है तो समझ लीजे कि इन ही words में से आपको question मिलने वाले हैं अगर आप सिर्फ मेरे पढ़ाई हुए words पढ़कर भी exam में जाओगे तो आपको एक भी question one word का गलत नहीं होगा दिस इस माई गारेंटी ठीक तो आपका यू गाइस रेड़ी तैयार हो सारे आपका यू गाइस रेड़ी बताइए चले आँगे यहाँ पर आपका one word substitution आपका basic one word substitution नहीं है आपको दो statements given है आपको दो words बताने है दोनों की meaning a, b करके given है a word क्या है, b word क्या है आपको वो option बताना है study of mountains lasting for a short period of time come on everyone thank you so much Dikshah answer बताओ भई पहला सवाल आपके सामने है सब लोग लोगों का कहना है option number b होगा लोगों की बात पर मत जाईए लोगों का काम है कहना आप अपना दिमाग लगाईए लोगों की बात पर जाएंगे तो गलती भी कर सकते हूँ अपना खुद का दिमाग लगाओ है ना maximum लोगों का कहना है orology और transitory कुछ लोग phonology बोल रहे हैं इस phonology phone word sounds से related होता है ठिक cardiology hearts से related है etymology क्या होती है etymology क्या होती है etymology मैं आपको आप सुभिम मैंने बताई थी जहां से words की history words का origin etymology होता है answer हो गया है orology study of mountains transitory जो चीज परमानिन नहीं है बहुत कम देर के लिए है answer is option number two ठिक चलो अगला सवाल है आपके सामने बताईए ज़रा बहुत ही बहतरीन question देखें कौन इसका answer देगा guys, एक बार session को सब लोग like कर दीजे जिससे कि आपकी respective attendance इस session के उपर माक हो जाए violation और misuse of what is regarded as sacrate a temporary stay बताई सारे लोग इसका answer बिलकुल फटा फट से क्या हो जाएगा okay temporary stay को interval कहते है भाईया ये क्या कर रहे हो आप लोग temporary stay को interval कहते है seriously? ये 3 जितने लोगों ने दिया है बिलकुल गलत answer है 3 बारे लोग किनारे हो जाए क्योंकि temporary stay को interval नहीं कहते है temporary stay को sojourn कहते है temporary stay को ये सब भेड़ है अपना दिमाग नहीं लगाना है एक ने गलत answer दिया है उसके पिछे सब पहुँचे गढ़े में गिर रहे हो अपना खुद का दिमाग क्यों नहीं यूज करते हो पवित्र चीज का misyuj sacrilege कहलाता है पवित्र चीज का misyuj sacrilege कहलाता है answer तो यहीं से निकल रहा था समझ में आया फिर आपके नीचे जो words sedition कुछ लोग कह रहे है sedition क्या चीज होता है पता है राज-द्रोह sedition को कहते है यह चीज राज-द्रोह कहलाती है समझ में आया answer आपका क्या हो जाएगा sacrilege and sojourn यह होता है short stay answer is option number one ठीक है अब answer बदलने की जरुवत नहीं है क्योंकि answer हम आप लोग के देख चुके हैं हम नाम सब का देख लेते हैं चलिए बताईए यह तो बड़ा simple सा सवाल है देखे जरा इसका answer कौन देता है let's see फटा फट से सारे मुझे answer बताओ okay something that can be heard audible कहलाती है जो चीज सुनी जा सकती है audible कहलाती है answer तुरंथ हो गया हमारा option number 3 audible सिर्फ option number 3 ही में तो है option number 3 हमारा answer हो गया यहां पे और avicide कहलाती है birds की killing ठीक? चलो next question आपके सामने है a solution or remedy for all difficulties or diseases हर मर्ज की दवा को जरा कौन बताएगा क्या कहा जाता है यह सवाल इतना पूछा जाता है कि हर एक student को रटा होना चाहिए बताइए answer क्या होगा verbatim, souvenir, plagiarism या फिर panacea बिल्कुल सही जवाब है panacea is the right answer verbatim क्या होता है? verbatim जरूरत से ज्यादा words का नहीं, नहीं, सॉरी word to word copy करना word to word same चीज जब होती है तो verbatim कहलाता है ये souvenir का मतलब क्या होता है as a reminder कोई चीज जो as a reminder रखी जाती है किसी place का, किसी event का plagiarism होता है literary copy किसी का literary work copy करना is plagiarism answer होगे आपका option number 4 panacea ठीक, चलो अगला सवाल पूछ रहा है fond of company ऐसा इंसान जो लोगों की company में रहना पसंद करता है portable, chronology, gregarious या फिर nostalgia क्या answer होगा? बताईए सभी लोग मुझे इस कान सदो बताईए ये वो इंसान है जिसको लोगों के साथ बहुत पसंद है लोगों की company बहुत पसंद होती है क्या लग रहा है इस cancer? बताईए सभी लोग लोगों की company पसंद करने वाला extrovert या gregarious कहलाता है gregarious is that person who loves people's company portable का मतलब होता है पीने योगे chronology का मतलब होता है sequence के according जब कोई चीज होती है time के according तो वो चीज chronology कहलाती है nostalgia का मतलब क्या होता है nostalgia का मतलब होता है कुछ पुरानी चीज़े जिसको याद कर आपको मन करे कि cash for time वापस आ जाए ये चीज nostalgia कहलाती है तो answer क्या है? option number one is the answer agree garyas ठीक चलो अगला सवाल आपके सामने फटा फट से मुझे इसका answer बताने से पहले आपके लिए reminder है कि test book का pass इस time चल रहा है 399 रुपीज का और जिससे पहले कि आपके April में rates बढ़ें you should definitely go for the test book pass क्योंकि आपके exam clear करने के test book pass होना बेहाद important है test book pass के अंदर सारे exams के mock test होते है so guys आज ही low और हर दिन mock test देना शुरू कर दो अगर सच में exam clear करना चाहते हो यह code दिख रहा है ANS pass यह code ANS pass जो आपको दिख रहा है यह code आपको देगा 10% extra discount payment के टाइम पर आप यह code यूज़ कर सकते हो ठीक चलिए next question है आपकी screen पर answer बताईए an extreme feeling of pleasure, happiness and excitement आज हम orange लग रहा है रसना चलिए कोई बात नहीं तो nostalgia वाली feeling आप लोग को आ रही होगी बच्पन वाली बच्पन में रसना पीते थे कि नहीं यार हम लोग तो बहुत पीते थे चलो, बताओ answer euphoria exactly, बिलकुल सही answer है euphoria बोला जाता है जो extreme happiness वाली feeling होती है excitement, happiness वाली feeling euphoria कहलाती है pathology क्या होता है pathology वो science होती है वो study होती है जिसमें disease के पीछे का reason पता किया जाता है biopsy, biopsy क्या है जब body से कोई tissue निकाल कर उसकी research करके बिमारी का पता लगाया जाए, तो यह biopsy होती है और exam क्या होता है exam वो statement होता है जिसको सच मान लिया जाता है without any sort of proof तो रांसर क्या हुआ यहाँ पे option number 2 euphoria, ठीक अगला सवाल जितनी जल्दी करोगे उतने सारे questions हम कर पाएंगे और energy level बिलकुल high होना चाहिए यहाँ पे इस तरीके से आप इसको sentence में बना सकते हो DSSB में कुरती लगिंग पहन कर जा सकते हैं जू ही exact ही बिलकुल पहन कर जा सकते हो मुझे नहीं लगता कपणों को लेकर आपको कोई कुछ बोलेगा I don't think so, आप बिलकुल पहन कर जा सकते हैं बताए government run by wealthy people अमीरों की सरकार क्या होती है all-11 की aristocracy, monarchy, plutocracy all-11 की होती है जो एक छोटा सा ग्रुप पूरी सरकार को चलाता है all-11 की कहलाती है aristocracy क्या होती है aristocracy guys वो सरकार होती है जिसको कौन चलाते हैं aristocracy को चलाने वाले होते हैं बहुती high rank के लोग बहुती high rank के लोग चलाते हैं aristocracy फिर आती है मोनार्की, राजारानी वाला सिस्टम, और प्लूटो क्रेसी, अमीरों की सरकार, तो आंसर हो गया, option number 4, option number 4 is the answer, ठीक है, चलो, अगला सवाल, अब जितने लोग यहां पर हो, guys, you all are 400+, so just go, like button को click करिये, जिससे कि आपकी attendance, आपकी presence यहां पर mark हो जाए, मुझे 400+, यहां पर likes दिखने चाहिए, ठीक है ना, वाउ, there are not even 200 likes, यार, बहुत कंजूसी इतनी क्यों करते हो, like करने में, session, सारी कंजूसी like करने में ही है, अगर किसी को लग रहा है, like करने में, like करने में, पैसे करते हैं, तो ऐसा बिलकुल भी नहीं है, आप like अराम से कर सकते हो, च which is capable of being read, incapable of being read and understood, जो चीज पढ़ में ना आए, समझ में ना आए, वो चीज इलिजिबल कहलाती है, ऐसी handwriting, अगर हम अपना नाम लिख दें, हम से कोई कह है, बेटा, अपना नाम लिख और हम लिख दें, तो पढ़ पाओगे, कभी नहीं पढ़ पाओगे, इलिजिबल है यह जो चीज मिटाया ना जा सके, वो इंडेलिबल, जो चीज लीगल ना हो, वो इलीगल, और जो चीज समझ में ना आए, वो इंटेलिजिबल होती है, समझ में ना आने वाली चीज इंटेलिजिबल कहलाती है, ठीक है ना, चलिए, अगला सवाल है आपके सामने, बहुत ही बह बताईए सारे लो, कोई स्टूडेंट यहां बोल रहा है, दी ट्रिपल असबी में सिफ टीशिर पहन के जानी होती है, गाइस क्योंकि दी ट्रिपल असबी का मुझे आइडिया नहीं है, और अगर किसी ने ऐसा बोला है, तो कि मुझे आइडिया नहीं कि कपडों को रेलेटे किसी का death note, death sentence, newspaper में जो निकलता है, वो abutury कहलाता है, review का मतलब होता है, किसी चीज़ को दुबारा से चेक करना, mortuary क्या होती है, पता है आप लोगों को, mortuary guys, वो camera होता है, वो room होता है, अस्पताल वगेरा में, जहां पर dead bodies रखी जाती है, और editorial तो मेरे students को पता ही होगा, रोज सुबह हम करते है, editorial में राइटर अपना opinion लिखता है, कि उसका क्या मानना है, ठीक, clear है, obitually बिलकुल सही answer है, चलो अगले सवाल पर चलते हैं, अगला question है आपके सामने, soft inner part of nut or fruit stone, कोई fruit है, कोई nut है, उसके अंदर जो soft वाला हिस्सा होता है ना, उसको क्या बोलते है Kernel, Caramel, Bean, Pulp, कौन देगा answer? सब लोग बताओ क्या कहते हैं? सॉफ्ट वाले हिस्से को Kernel कहा जाता है, समझ में आया? Kernel कहा जाता है, जो soft वाला हिस्सा होता है, Caramel क्या होता है, इस टॉफी वगेरा में आपने कभी Caramel खाया होगा, ये कुछ sweet, sugary सा substance होता है, हैना, soft सा, sugary सा substance होता है, Caramel, Bean सब को पता है, हैना, पतली-पती सी, लंबी स substance होता है, pulpy orange वगेरा आपने पिया होगा drinks, थोड़ी से उसमें थोड़ा गाढ़ा सा होता है, थोड़ा pulpy सा होता है, ठीक, answer is Kernel option number one, Kernel, चलो, अगला सवाल जरा मुझे बताइए, क्योंकि ये A, B, इसमें दोनों है, इस question का देखने हैं, कौन answer दे पाता है, come on everyone, take your time of 35 seconds and give me the right answer, जल्दी जल्दी से बताओ, come on everyone, fast, answer सबसे चाहिए मुझे, stoicism, हिंदी मीनिंग, हम कोशिश करेंगे कि हम हिंदी मीनिंग आपको बता पाएं, है न, हिंदी मीनिंग लिखना अचली गाइस, बहुत बहुत है, बहुत है, बहुत है, बहुत है, बहुत है, बहुत है, ब मुश्किल होता है, आप समझ रहे हैं, कि इतना टाइम एक एक एजिकटर के पास नहीं होता कि वो इसको हिंदी में ट्रांसलेट करके लिग है, है न, और। अप्शन नम्बर सी मेरे पास आंसर आ रहा है, शल्ये, अर्मिस्टिस और अग्नोस्टिक बिल्कुल सही है, An agreement made by opposing side in war to stop fighting for a certain time जो जिन लोगों के बीच में war हो रही है दोनों पक्षो के बीच में एक agreement होता है कि चलो थोड़ी देर के लिए हम लड़ाई करना युद्ध को बंद कर देते हैं थोड़ी देर के लिए युद्ध को बंद करने का जो agreement होता है वो armistice कहलाता है के उपर doubt होता है कि भगवान exist करते हैं कि नहीं option number 3 is the answer कोई शक option number 3 is the answer चलिए, काफी लोगों का सहीत हो और काफी लोग एक दुसरे का copy भी कर रहे हो और ये चीज़ acceptable नहीं है ठेक है? चलो अगला answer बताओ atheist होता है जो भगवान को मानता ही नहीं है एगनॉस्टिक को शक होता है कि भगवान है या नहीं लेकिन atheist भगवान को नहीं मानता चलिए, जिसकी कोई boundary नहीं है, कोई limit नहीं है, वो चीज़ क्या कहलाती है, हमें कौन बताएगा जिसकी ना कोई boundary है ना कोई limit है, वो चीज़ infinite कहलाती है colossal का मतलब बहुत बड़ा enormous का मतलब बड़ा tremendous का मतलब बड़ा बड़ा is something different जिसकी कोई limit ना हो वो चीज़ अलग है answer is infinite option number 3 किसी को कोई शक इसमें ठीक, चलो अगला सवाल आपके सामने आ गया है सब लोग मुझे इसका आंसर देंगे बिलकुल फटा फट से occult meaning of numbers and there is supposed influence on human life चल ये answer बताईए सारे लोग फटा फट से astronomer, prophet, astrologer या फिर numerologist बताओ भई numerologist are you sure? जो number की studies करता है और number की studies से बताता है लोगों की life पे क्या असर पड़ेगा ये numerologist होता है numerologist number देखकर आपका past, present, present, future बता देगा numerologist astronomer होता है जो space science पड़ता है profit होता है कौन? बोलते है ना कि जो भगवान ने जिसको धरती पे भेजा है ज्यान देने के लिए sort of ये profit होता है astrologer जो आपकी कुंडली वगएरा पड़ता है बनाता है astrologer होता है ठीक, stars की position planets की position वगएरा देखकर जो future credit करता है astrologer देने वाले लोग बिलकुल गलत है right answer is numerologist ठीक, चलो अगला सवाल है आपके सामने जरा मुझे आन से बताईए instrument for detecting earthquake क्या कहलाता है भुकंब को detect करने वाला जो scale होती है जो instrument होता है वो क्या होता है phathomometer ठीक, lithoscope seismograph, cardiograph who's gonna give me the right answer guys come on everyone fast जल्दी से answer बताओ कौन देगा मुझे यहां पर सही जवाब okay चलो all right fantastic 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 seismograph seismograph कहलाता है phathomometer क्या होता है बताओ भई phathomometer क्या चीज होती है कौन बताएगा मुझे क्या होता है यह phathomometer phathomometer किसी चीज की depth नापता है है ना किसी चीज की depth नापने वाला या फिर आप समझ लीजे हाँ जी water की especially depth नापने वाला lithoscope क्या होता है lithoscope का का काम क्या होता है जो stones या precious bodies को distinguish करता है precious bodies है stones है उनको distinguish और cardiograph होता है जो heart related चीजों को नापता है clear answer हो गया option number 3 चलो अगला सवाल है आपके सामने फटा फट से हमें answer बताओ A और B दो question है यहाँ पर level बहुत अच्छा है बताईए जरा हमें answer and guys just a reminder just a friendly reminder कि आप एक बार session को like सरूर से कर दीजेगा जिससे कि आपकी attendance आपकी presence मेरे session में mark हो जाए ठीक फिर हमें answer बताओ कौन इसका answer बताएगा and please अपने दिमाग से answer सोच के बताना अपने दिमाग से answer बताना किसी का देख कर बताने से बिलकुल भला नहीं होगा यहाँ पर तो राहत मिलेगी कि चलो मेरा answer सही हो गया इनका tip के मैंना लिख दिया था लेकिन exam में क्या करोगे यार जब यहाँ गलती करोगे तो उसी से exam में सीखोगे कहलाता है demagogue demagogue वो person होता है जो basically emotionally लोगों को अपने पक्ष में कर लेता है लोगों की desires से बात करता है और लोगों को अपने साइट कर लेता है यह demagogue होता है अर epitaph क्या होता है epitaph लिखा होता है किसी की memory में जो इनसान की death हो जाती है उसकी memory में जो लिखा जाता है पत्थर पे वो epitaph कहलाता है answer is option number 3 demagogue and epitaph ठीक चलिए अगला सवाल है आपके सामने फटा फट से मुझे इस कहां से दीजे चलो let's see come on everyone to make repayment endorsement, reversement, disbursement या फिर penalty कौन बताएगा इसका answer reimbursement कहलाता है चलिए मैं सबके meanings यहाँ पर लिख देती हूँ सबसे पहला यहाँ पर word है आपका endorsement endorsement का मतलब होता है किसी का समर्थन करना किसी चीज का समर्थन करना is endorsement reimburse answer है disbursement का मतलब क्या होता है disbursement का मतलब होता है पैसे का भुगतान करना पैसे का भुगतान करना और penalty होती है जो punishment लगती है punishment किसी के उपर लगती है वो penalty कहलाती है answer is option number 2 ठीक, चलो अगला सवाल है आपके सामने again AB वाला question है, दो words आपसे पूछे है बताइए जड़ा सब लोग देखें जड़ा कौन इसका answer दे पाएगा let's see okay short story typically with animals एक short story होती है जिसमें animals अगेरा होते हैं वो क्या कहलाती है वो fable कहलाती है short story जिसमें animals है वो fable कहलाती है फिर आपका लिखा है poem और serious reflection typically a lament for the dead elegy कहलाता है है ना elegy कहलाता है जब किसी dead इंसान के लिए आप कोई poem अगेरा गाओ option number 4 is the answer किसी को कोई शक कोई doubt maximum के ही answer है shabash very good चलो अगला सवाल क्या पूछ रहा है आपसे पहला ही देखकर answer निकल जाएगा पहला वाला ही देखकर तुरंत answer निकल जाएगा जल्दी से बताओ मुझे answer हमसे अगर English पढ़नी है तो यार YouTube पर ही सारे batches attend कर लो जब batch आएगा आपका crash course CHSL का मेरा आने वाला है है ना तो आप में से जिसको CHSL का crash course चाहिए होगा मैं आपको बता दूँगी आप AN20 code यूज करके खरीच सकते हो मेरा बहुत ही जल्द आने वाला है CHSL का crash course ठीक चलिए बताईए पहले answer जो है कुछ और बनने की कोशिश कुछ और करता है बहरूपिया इसको English में क्या बोलते हैं इंपॉस्टर बोलते हैं छुपी हुई चीज़ false identity incognito कहलाता है false identity is incognito the right answer is option number one चलिए अगला स्वाल देखते है the next question is आप बताऊ सारे लोग इसका answer फटा फट से इसका answer दीचे phonetics the word is phonetics sound, reading, pronunciation, writing पूरा का पूरा खेल है आपके root word का सोच समझ क्यांस देना मुझे सब लोग जल्दी से phonetics root word का खेल है बताऊ pronunciation अच्छा बाकी लोग इंडीड विशाल is an imposter in the session चलिए sounds p-h-o-n p-h-o-n phone यह root word है जिसका मतलब होता है sound समझ में आया root word है जिसका मतलब है sound किसी भी word में अगर phone आ रहा है तो maximum words का मीनिंग क्या होता है sound से related option number one is the answer phonetics sounds का science science चलो देखे जरा इसका answer कौन दे पाएगा यह तो बहुत important है बहुत पूछा जाता है यह question बताएजे जरा हमें let's see who gives the right answer here बिल्कुल सही जवाब cosmopolitan वो cosmopolitan कहलाता है जो पूरी दुनिया को अपना देश समझता है पूरी दुनिया उसका देश हो वो cosmopolitan है समझ में आया चलिए अगला सवाल है आपके सामने answer बताओ nowadays ready-made meals sell well because of their convenience क्या कहलाते है इसमें आपको क्या बताना है जरा ध्यान से देखेगा आपको इसमें convenience का synonym बताना है basically synonym of convenience come on everyone inutility impediment suitability या फिर vexation ये बेच में गलती से आगए हैं आपके synonym आंटनिम वाला question जल्दी से आथ से बतादो सारे बीच में question आ गया है बहुत ही easy है लेकिन इतना easy कि आप लोग चुटकियों में answer दे लोगे क्या होगा convenience क्या होती है suitability होती है convenience is suitability बिल्कुल सही है suitability ये ज़र आए चांसर गलती से आगया है लेकिन हम तो इसको भी कर लेंगे है ना चलो अगला सवाल बताईए ज़रा a period of dry weather that is injurious to crops वो period जो crops के लिए injurious होता है draft heat wave fenwine या फिर drought क्या कहलाता है guys at least there should be 500 likes यार आप 500 से ज्यादा हो और अब तक 500 likes नहीं पहुँचे है ऐसे कैसे चलेगा यार 1000 likes का हमारा target कैसे पूरा होगा जब आप लोग 500 नहीं पहुँच पाऊगे so it's my request to everyone just go and hit the like button once ठीक अपने attendance mark कर दीजे session को like करके drought मानलू famine का मतलब होता है भुखमरी है ना answer is drought सूखा पढ़ता है drought कहलाता है अगला सवाल beyond the power of law और nature जो चीज law और nature के power में नहीं है वो चीज क्या कहलाती है बताओ ज़रा जल्दी से answer बताईए सब लोग supernatural कहलाता है जो beyond law of nature हो जो nature के loss के परे हो वो चीज क्या कहलाता है supernatural कहलाता है superflush English में पढ़ते आए हो जो चीज extra होती है वो superflush कहलाती है सरमाइस का मतलब क्या होता है किसी चीज को बिना सुबूत के guess करना speculate करना superlative आपको पता है जो highest form और highest order होता है वो superlative कहलाता है चिक चलिए अगला सवाल study of art of teaching यह जो art of teaching होती है इसको क्या बोलते हैं कोई बताएंगा जल्दी जल्दी बताएंगे ज़रा अल्राइट पीपल चलिए देखते हैं कौनस कहां से देता है let's see pedagogy क्या कहलाती है इस pedagogy या pedagogy जो भी इसको बोलते हैं option number 3 is the answer art of teaching जो होती है उसकी study को pedagogy बोला जाता है pathology बिमारी के पीछे का reason जानने की जो study होती है philately stamps की study postal stamps की study और patrimony जो चीज हम अपने पिता से ग्रहिन करें वो चीज पात्रिमनी है ठीक पिता से ग्रहिन की हूँ चीज इस पात्रिमनी answer is option number 3 चलो अगला सवाल है आपके सामने मुझे answer बताएए फटा-फट से matter written by hand जो हात से लिखा जाए वो चीज क्या होती है hand written manuscript amnistry approved what's the right answer everyone हमको यार quit मत बताया करो हमको मत quit कर दो यार answer बताएए अभी भी 500 नहीं पहुँच पाए हो आप लोग यार इतना slow चलोगे तो कैसे काम होगा session को फटा-फट से like कर दो हमें 1000 पहुचना है न targets हमेशा बड़े रखिए जो चीज हाथ से लिखी जाती है वो चीज manuscript कहलाती है हस्त लिखी हस्त लिपी जो होती है manuscript होती है हाथ से लिखा हुआ कोई भी चीज ना वो handwritten है amnesty होती है official pardon official pardon और proof का मतलब सबको पता है official mafia official pardon amnesty कहलाती है answer है option number two चीज़ चलो अगला सवाल क्या बोल रहा है जल्दी से देखो और हमको answer बताओ इतना simple सा question है यह सारे words आपके one word के लिए बहुत important है हर एक word one word में इन में से पूछा जाता है चारो words में से 600 plus people are here but अच्छा pdf आपको पता है ना कहा मिलेगा on my telegram group that is ananya ma'am underscore test book pdf मिलेगा ananya ma'am underscore test book यह telegram group है इसको जॉइन कर लीजएगा negligible is the right answer बिलकुल सही है invincible जिसको आप हराना सको feasible जो चीज possible हो मेरे लिए 4 घंटे पढ़ाना feasible है लेकिन 10 घंटे पढ़ाना लगातार feasible नहीं है जो चीज आपके लिए possible हो वो चीज feasible negligible ना के बराबर हाँ जो बहुत ही unimportant सी चीज हो plausible जिस पे आप भरोसा कर सको वो चीज plausible कहलाती है ठिक चलिए answer हो गया option number 3 अगला question यार bilingual इससे ज़ादा bilingual हम क्या करें अब competition में Hindi तो आती नहीं है ना CGL में आती है ना CHSL में आती है ना MTS में आती है और ना ही हम Hindi के teacher हैं तो हम आपको Hindi में कैसे पढ़ा सकते हैं हम आपको Hindi meaning बता सकते हैं एन वशिष्ठ जी handwritten इसलिए नहीं हुआ क्योंकि वहाँ पे हस्तलिपी की बात करी जा रही थी वो document जो हाथ से लिखा जाए हाथ से आप board पे कुछ बना दो वो handwritten हो जाएगा handmade हो जाएगा ठेके ना कोई document है जो हाथ से लिखा गया है वो manuscript हस्तलिपी कहलाती है चलिए बताईए answer एक ऐसी imaginary state जहाँ पर कोई परेशान नहीं है कोई दुखी नहीं है आपके सपनों का महल सपनों की दुनिया एकदम खुश हो सब लोग इसको utopia कहलाता है है ना utopia कहलाता है सपनों की दुनिया जहाँ पर सब कुछ इंदम happening happening हो रहा है dystopia कहलाता है guys जहाँ पर सब कुछ दुख हो है है ना दुखी मौहाल है जहाँ पर ये भी imaginary state है utopia, dystopia साथ में आद रखेगा utopia जहाँ पर सब कुछ खुश ही है dystopia जहाँ पर सिर्फ गम फैला हुआ है दोनों की दोनों आपकी imaginary state है ठीक, एक्या जिया क्या वर्ड आर्केडिया आर्केडिया क्या चीज होती है ये ऐसी चीज होती है समझ लीजे जहाँ पर आपको peace मिले calmness मिले, especially गाओं के साइड आपको भी गाओं गए होगे सालों बाद अगर आपको भी गाओं जाओ तो आपको वहाँ पर peace मिलेगा शांती मिलेगी है ना तो इस चीज को आर्केडिया बोला जाता है innocence, simple, peace और nostalgia तो सबको पता है answer हो जाएगा आपको option number one tick चलो, अगला सवाल है आपके सामने one, two, ये वाले question बहुत amazing है, नए pattern पर यही questions आपके चल रहे हैं मैं telegram का link आपको थोड़ी सी देर में comment section में डाल दूँगी, परिशान मत होईए ठीक है ना Hindi में imaginary state खयालों की दुनिया खयालों की दुनिया को imaginary state बोलते हैं, है ना, आपके सोच में चल रही है, आपने सोच लिया है कि आर एक ऐसा दुनिया है, जहां पर मैं अपने crush के साथ हूँ, हम दोनों आप से गूम रहे हैं, खेतों में, बागों में this is utopia, समझ में आया चलो आज से बतावे इसका, ज़्यादा खुश हो गए होगे सीफोलोजिस्ट होता है, जो इलेक्शन ट्रेंड्स, वोटिंग स्टाटिस्टिक्स पढ़े वो सीफोलोजिस्ट कहलाता है, आंसर हो गया आपका आप्शन नंबर टू, ठीक यह दोनों वर्ट्स अलग-अलग भी इंपॉर्टेंट है चले आगे सेशन को पहले लाइक करके आओ, इतने सारे हो यहाँ पर, लेकिन सेशन को लाइक ही नहीं कर रहे हो, हमको भी तो पता चलना चाहिए, कि येस माइ स्टूडेंट्स आर एनेजिटिक्ट चलो बताओ प्रेजेंट और हाविंग एफेक्ट एव्रिवेर अधे सेम ताइम जो हर जगा प्रेजेंट हो वो कौन कहलाता है ओमनी प्रेजेंट कहलाता है, जो हर जगे प्रेजेंट है वो ओमनी प्रेजेंट और someone who is getting better after serious illness और injury वो कौन वाल सेंट होता है तो answer हो गया, option number one option यार ये crowd वाला answer कौन दे रहा है यार ऐसा मतरो, crowd का मतलब भीड होता है, कभी-कभी इतने गंदे आप लोग answer करते हो कि मेरा खुद से भरोसा उच जाता है please don't do this don't do this समझ माया चलें आगे answer is option number one चलो, अगला सवाल है आपके सामने फटा-फट से मुझे answer बताईए answer बताईए जल्दी जल्दी आप लोग तो कभी-कभी मेरे किड्नी में सच में हाट टाग दे देते हो ऐसे ऐसे answer करोगा कि मेरा खुद से भरोसा उच जाता है क्या पढ़ाया है इन लोगों को क्या मैंने ये पढ़ाया है इन लोगों को यार ऐसा मत किया करो कि मेरा खुद से भरोसा उच जाए चलिए बताईए हमें answer group of people who have come together in a religious building बहुत से लोग एक साथ इखटा हुए है वर्शिप करने के लिए congregation कहलाता है मेरे दोस्त क्या कहलाता है congregation लोग इखटा हुए है पूजा करने वर्शिप करने congregation and zoology कहलाती है animals की study तो answer हो गया आपको option number 3 ठीक है option number 3 is the right answer अगला सवाल देखो height का fear क्या हो तो एगर यही याद है ना तो पूरा question तुरंट सही हो जाएगा exactly इन वाले question का फायदा क्या होता है दोनों में से एक भी पता होना तो सही हो जाएगा बस repeat ना हुआ हो option में ठीक चलो बताओ चलो देखते हैं पंदरा मिनिट है पंदरा मिनिट में कितना कर्तब दिखाते हो यह हम देखने के लिए बैठे हैं यहाँ पर height के डर को क्या बोला जाता है acrophobia उचाई से डर बहुत सारे लोगों को लगता है इस डर को acrophobia बोला जाता है उचाई का डर ठीक है समझ में आया तो answer हो गया आपको option number 4 और richest people की अभी पढ़कर आए हो plutocracy होती है ठीक चलो guys test book के अगर smart books चाहिए तो description box में आपको link मिल चाहेगा यह किताब Hindi English दोनो medium में available है वो भी सारे subjects की smart preparation के लिए you can definitely go for smart books link is in the description box ठीक चलो अगला सवाल आपके पास है answer बताओ फटा फटसे सारे लोग चूहे का phobia तो यार शुदी ढूनना पड़ेगा मैंने नहीं पढ़ा है चूहे का phobia ढून लीजे चलो बताओ answer फटा फटसे happening जो जी अभी हो रही है उसके लिए क्या अस्तिमाल करते हो कौन सा word यूज करते हो है ना और फिर easily deceived or tricked ये तो बहतरीन question है this is amazing question थोड़ा सा दिमाग का अस्तिमाल करना है जल्दी से answer बताइए थोड़ा सा दिमाग का अस्तिमाल and you have got the answer अमर बिलकुल सही है एक ही देखकर answer पे मक कुदो दूनो दोनो पढ़ लो एक बार दोनो को पढ़के हमें answer दीजे and next target is 700 likes session को सब लोग कर दीजे guys so that we can reach at least 700 likes if not 1000 है ना Contemporary Contemporary और Gullible जो मासूम इंसान है सीधा साधा है इंसान है वो Gullible कहलाता है है ना दिखाया था मैंने आपको जिसको कोई भी गाली बख के चला जाए वो सीधा साधा है Gullible है option number 2 is the answer जो चीज़ अभी हमारे सामने हो रही हो वो चीज़ Contemporary है है ना एक ही समय पर हमारे ही समय पर जो हो रही है वो Contemporary है option number 2 is the answer अगला सवाल क्या बोल रहा है आंसर बताओ In an enthusiastic way कौन देगा आंसर Enthusiastic way में क्या बोलते है Feelingly Earnestly, Encouragingly या फिर Heartly What's the right answer everyone Kuldeep मुझे दो ही languages आती है Hindi and English तो मेरे लिए bilingual का मतलब Hindi और English I cannot use any other language, I'm sorry for that Ernestly होना चाहिए सोच लो एक बार सारे लोग बिलकुल ध्यान से इस कान से क्या होगा Session आपका बहुत ही छोटा बचा है तो Energy Level को यार पहले तो High कर लो Heartly Heartly कहते हैं पूरी Energy के साथ समझ में आया Heartly कहा जाता है H-E-A-R-T-I-L-Y This is Heartly पूरे दिल से पूरी Energy के साथ My students attend my session wholeheartly या फिर Heartly से बोल सकते हो My students attend my session heartly Feeling मतलब feeling के साथ Ernestly का मतलब बहुती शिदत से और Encouragingly किसी को encourage करते हुए ठीक है? आगे चले? चलो, अगला सवाल आपके सामने बताइए इसका answer Study of Earth and Composition कौन सी साइन सोती है? कौन मुझे बताएगा Study of Earth and its Composition Metrology, Biology, Geology, Zoology Who is going to give the right answer? Come on everyone Let's see Earth, Geo का मतलब होता है Earth चिक? तो Geology कहलाती है Earth की Study Geology Option number 3 is the answer Metrology क्या होती है? कौन बताएगा मुझे Comment section में What is Metrology? आप लोग मुझे बताओगे Please write down in the comment section What is Metrology? चिक? बाकी तो बहुत simple है चलो अगला सवाद जो चीज अब किसी काम की नहीं है Something that is no longer in use उस चीज को आप क्या बोलते हो? बताएगे जरा Cynic Outdated Reticent Obsolete एक word देना है आपको उस चीज के लिए जिसका अब कोई काम नहीं है बताएगे जरा Outdated अच्छा जितने लोगों ने Obsolete बोला है आंसर बिलकुल सही है Outdated सही हो सकता था But outdated इसका one word नहीं है आप Outdated कोई चीज ऐसी नहीं होती कि outdated है तो अब इसका use नहीं है No, no, no No, outdated चीज भी use हो सकती है अब जैसे की मेरा iPhone Latest नहीं है मेरे पास iPhone है Latest नहीं है Outdated हो गया है मेरा iPhone But it is still in use समझ में आया difference Outdated और Obsolete के बीच में My phone is outdated But not obsolete Use का है मैं इसको use कर रही हूँ Outdated है although ठीक तो आंसर है option number 4 यहाँ पर ठीक चलिए अगला सवाल आपके सामने बताइए Office with high salary and no work वाउ लोगों के सपनों की job Salary high है काम कम है Sinecure, honorary, parasite, honorarium What's the answer? जल्दी जल्दी से बताइए सब लोग इसका answer फटा फट से एक बार comment section जरूर से देख लीजेगा Live chat box Telegram group के link के लिए क्योंकि मैं आपको Telegram का link chat box में ही दूँगी ठीक है? चलिए Answer बताओ भई फटा फट से सारे Sinecure is the right answer Absolutely right जहाँ पर salary बहुत ज्यादा है और काम बहुत कम इस job को, इस नौकरी को Sinecure बोला जाता है Sinecure बिलकुल सही जवाब है Very very good चलो Next question है आपके सामने फटा फट से मुझे answer बताओ Tit for tat इसके लिए एक word कौन देगा Revenge, Accept, Deny, Approve What's the answer? Tit for tat Hindi में क्या बोलते हैं? Jaisa ko Taisa Revenge, Accept, Deny, Approve बताओ भई सारे लोग इसका answer And guys We can reach 800 likes पता है न Because yesterday we reached almost 1K likes तो आज तो हम 800 पहुँच सकते हैं न So session को यार like भी करते चलो और answer भी बता दो Revenge कहलाते हैं Jaisa ko Taisa Tit for tat is revenge Jaisa ko Taisa चलो, अगला देखो Group of stars को क्या कहते हैं? Congregation, Constellation Planets, Astronomy Come on everyone Write down your answers in the comment section first जल्दी से Answer दो सारे लोग And guys comment section जरूर से check कर लीजेगा Comment section मैंने आपको link दिया है Telegram group का इस link को बिल्कुल miss मत करिएगा क्योंकि आपको PDF इसी link पर मिलने वाली है चलो, जितने लोगों ने answer यहाँ पर constellation दिया है आपका answer बिल्कुल गलत है और मेरा यह कहना भी बिल्कुल गलत है क्योंकि आपका answer बिल्कुल सही है ठीक है ना, so the right answer is what? Constellation, constellation is the right answer guys ठीक, चलो, congregation कौन मुझे बताएगा? What is congregation? बताएगा कोई मुझे यहाँ पर congregation बहुत important word है जो आप से पूछा जाता है What do you all mean by congregation? Please write down in the comment section, I'm waiting I'm waiting, write down the meaning of congregation in the comment section सब लोग यहुई ना बात, यहुई ना बात Congregation वो group होता है जो group आकर religious worship करे यह congregation कहलाता है बिल्कुल सही answer आप लोगों ने दिया Well done guys Astronomy क्या होती है? Astronomy होती है जो stars की planets की position देखकर future बताया जाए इसको astronomy बोला जाता है यह astra यह जो astra root है इसका मतलब ही होता है solar system, planets यह ना? तो astronomy स्टार्स को देखकर planets की position देखकर future बताना planets तो सबको बता है ठीक, क्या बात है very good अगले सवाल पर चले अगला सवाल आपके सामने है इसमें हर एक word आपका पूछा जाता है बेहाद important है one word के लिए पहले मुझे answer बताएए फिर मैं आपको हर एक word का meaning बताती हूँ come on everyone चालिए देखे कौन इसका answer देगा और session को यार like भी कर दो because we are about to reach 800 देखते हैं 800 like किसका होता है let's see place in large institution for the care of those who are ill hangar, hostel, infirmary, dormitory कौन इसका answer देगा dormitory वाले लोगों क्यों करते हूँ ऐसा क्यों करते हूँ ऐसा large institution देखते ही dormitory मार दिया dormitory क्या होती है एक बड़ा सा room होता है जहाँ पर बहुत सारे beds होते हैं और students रहते हैं ill की सेवा नहीं होती है dormitory के अंदर infirmary वो place होती है जहाँ पर जो बिमार हैं उनकी सेवा करी जाए that place is called infirmary समझना आया infirmary clear हो गया dormitory clear हो गया hostel क्या होता है फिर hostel क्या होता है सबको पता होना चाहिए hostel किसको नहीं पता होगा hangar हे अगर यहाँ पर बात आ ही गई है hangar की अब मैं hangar बोल रही हूं तो एक hangar यह होता है एक hangar यह होता है दोनों का मतलब ध्यान से समझ लेना कौन मुझे बताएगा कि यह वाला hangar कौन सा होता है बताएए यह वाला hangar इनमें से कौन सा है आपके सामने दोनों वर्ट लिखे हैं जल्दी से कौमेंट सेक्शन में लिखिए कि इन दोनों में से यह जो मैंने ड्रॉ किया है यह hangar कौन सा है जो मैंने बनाया है वो उसकी स्पेलिंग लिखिए दोन आइव द्रॉद इस इग्जाक्टली जो मैंने यहां पर ड्रॉ किया है यह h-a-n-g-e-r वाला hangar है जिसमें कोई चीज टांगी जाए और यह जो hangar है यह वो hangar है जहां पर arrow planes को रखा जाता है arrow planes को खड़ा किया जाता है समझ में बात आई ठिक तो यह था इन दोनों के बीच में difference यहां पर right answer है इंफर्मरी जहां पर ill को रखा जाता है किसी school, college वगेना में वो चीज इंफर्मरी गहलाती है ठिक, चालिए अगला सवाल है आपके पास और यह question इसका answer अगर आपने मुझे दे दिया तो I will definitely clap for you answer बताओ सहर एक student मुझे इसका answer बताएगा फटा फट से बताईए चलिए देखते हैं कौन answer देता है इसका आप लोग को देखकर तो लग रहा है हम 900 likes पहुँच सकते हैं लेकिन चलिए कोई नहीं आप like करते रहिए जिन्होंने session को like नहीं किया है जरूर से कर दीजेगा answer आना शुरू हो गए हैं वैसे और बिल्कुल सही answer आना शुरू हो गए हैं गलत भी आ रहे हैं although बताओ और कुछ लोगों के लिए यहां तो clap करना बनता है very good but yes महमुसकान, congratulations to you two and to you all अब देखो complete agreement और showing complete agreement इस चीज को बोला जाता है unanimous दो लोगों के बीच में एकदम सामन जसे हैं कोई मनमुटाव नहीं है, कोई मद्भेद नहीं है यह जो situation होती है, यह जो state होती है इसको हम unanimous बोलते हैं person who has had a lot of experience in a particular activity that person is called a veteran veteran कहलाता है जिसको एक specific field में बहुत सारा experience होता है फिर यहाँ पर आता है organizer, organizer कौन होता है, किसी चीज को organize करने वाला bilateral guys, जहाँ पर जो दो group के बीच में हो, दो countries के बीच में हो यह चीज bilateral कहलाती है, century, 100 साल का period aristocracy क्या होती है, जो बहुत ही high class के लोग है high class के लोग जो सरकार चला है, वो aristocracy होती है समझ में आ गया, answer यहाँ पर है, आपका option number 4, that is unanimous and veteran, ठीक है शलिए guys, so that's all यह था हमारा आज का session कैसा लगा, मुझे comment section में जरूर से लिख कर बताईएगा और जाते जाते भी session को अगर like नहीं किया है, तो जरूर से कर दीचेगा मेरे session की daily timings में आप लोग को बतादू मेरे जो sessions होते हैं, वो दिन में तीन बार होते हैं इस वाले channel के उपर मेरे session की, जो तीन session इस channel के उपर होते हैं, उन तीनों की session 10 p.m. पे होता है, ये session है आपका exam oriented session exam special exam oriented session होता है, ये तीनों मेरे session है एक बज़े मेरी class होती है दोस्तो एक 1 p.m. पे मेरी test book banking channel पे class होती है, ESICMTS की ठेक है, अब बात कर लेते हैं, सबसे ज़्यादा जरूरी तो सबसे ज़्यादा जरूरी बात से पहले एक बार comment box चेक कर लीजे, आप लोग के लिए मैं description मैं link डाल देती हूँ, link to my telegram group, इसके उपर आप लोग को pdf मिल जाएगा, ठीक है ना, जो group मैंने यहाँ पर डाला है ठीक, अब आपके सामने, यह जो आपको दिख रही है race to selection sale, जिसके अंदर आपको test book pass मिल रहा है, सिर्फ 399 रुपीज में, and guys समझ लीजे, आप बहुत ही ज़्यादा privileged हो, जो आपके पास test book pass है यहाँ students afford नहीं कर पाते हैं mock test, और आपको 399, in fact अगर आप मेरा code यहाँ पर यूज कर रहे हो, मेरा code क्या है ANS pass, अगर आपने payment के time पे यह code यूज कर लिया है, तो आपको test book pass सिर्फ 360 का मिल रहा है so consider yourself privileged कि आपको 360 रुपे में पूरे साल का pass मिल रहा है पूरे साल के speed test मिल रहे हैं हर exam के, सारे exams के एक subscription के अंदर है, तो आप इसको कैसे purchase कर सकते हो, यह मैं आपको दिखा देती हूँ, मेरी screen ध्यान से देखिए यह आप अपने phone से भी कर सकते हो, आप laptop से भी कर सकते हो, आप जैसे YouTube पे यह video चल रही है, ठिक YouTube पे यह video है, नीचे आईए, पहला link जो आपको description box में देखे न, उस पे क्लिक कर लीजे first link को आप जैसे ही क्लिक करोगे, आपके सामने यह test book pass का page खुल जाएगा इसके उपर आपको देखेगा one pass to a soul exams, यानि test book एक pass के अंदर सारे exams के mock test है, 510 exams के mock test है, 37,000 mock test है और 10,000 previous year papers है, monthly subscription for 299, yearly subscription for 399, and lifetime test book subscription for 599, थोड़ा सा नीचे आईए, right hand side में लिखा है apply coupon, इसको क्लिक करिए, और यहीं पर आपको मेरा code डालना है, जो मैंने आपको बताया है A-N-S P-A-S A-N-S, pass ठिक, यह code आप जैसे ही apply करोंगे, rates कम हो जाएंगे 399 की जगे 360 for yearly 599 की जगे 540 for lifetime, एक महिने का तो कोई guys वहीं नहीं है, मतलब भी नहीं है, इतनी चीज़ आप utilize नहीं कर पाऊगे, तो MTS, CGL CHSL, तीनों exam सा गए है, तीनों के mock test, in fact सारे exams के mock test आपको इसमें मिल जाएंगे तो जो भी आपको लेना है, select करें नीचे आईए, buy पे कर लिजे ठीक है, तो यहाँ पे आपको sign up या login जो भी करना पड़े आप कर लिजेगा and you can proceed with the payment, ठीक है तो यह तरीका था guys, test book pass को purchase करने का, I hope आप लोग को समझ में आ गया हो, बाकि समझाना मेरा काम है guys, मैंने आपको explain कर दिया है, समझा दिया है rest is on you, कि आप अपने चीज को लेकर कितना serious हो क्योंकि यह एक इनसान के ही उपर होता है कि वो अपने career को लेकर अपने चीजों को लेकर कितना serious है कि सामने वाला आपको force करके कभी नहीं कर सकता है मैं आपको एक दिन force करूँगी, मैं आपको दो दिन force करूँगी चलिए एक week force कर लूँगी कि आप मौक्तेस दो लेकिन it's on you, कि आप अपना future कैसा देख रहे हो आप अपना future कैसा consider कर रहे हो आप खुद को कुछ सालों में कहां देखना चाहते हो this is something that can take you to either on the plinth or in the you can say, एक दम नीचे इसलिए, it's very important for you to wake up to start giving your best चलिए guys, all the very best मिलते हैं सुभे नौम बचे till then, bye, take care and have a great day bye guys, take care कर दो कर दो झाल झाल